हलो फ्रेंड आज मैं में मेंगो लशी बना रही हूँ मैं मालदे आम ली हूँ ये पकने के बाद बिल्कुल मीठा हो जाता है मैं इसे अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया है अब इसे छीलूंगी अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें दोस्तों और एक बार इस तरह से मेंगो लशी बना कर पीए आजकाल मार्केट में आम बहुत आने लगा है दोस्तों हर तरह का ये पीने में रसीला लगता है अब मैं इसे रखूंगी दुसरा वह आम उठा लें और मैं इसे काट कर दिखाती हूं अब मैं चम्बच के सहाचा से आम का पल्ट निकालूंगी ये देखिए बिल्कुल आसानी से निकल गया है और जो आम छीली थी उसे मैं काट कर निकालूंगी अब इसमें ताटादा ही डालें काटादा ही मीठा होता है स्वात के अनुसार चीनी मीठा अपने अनुसार रखे दोस्तों मेंगो लच्सी बहुत असानी से बन जाता है अब मैं इसे दो तीन मिनेट के लिए लगातार चलाऊंगी गिलास में कुछ बरफ का टुकरा डाल दें ठंडा होने के लिए अब मेंगो लच्सी डालें ये गाढ़ा गाढ़ा मेंगो लच्सी अच्छा लगता है अब उपर से ड्राइ फ्रूट डालें जो भी घर में महमान आए तुरंद फटाफट आम लच्छी बना कर दें दोस्तों गड़मी के मोशम में इस तरह से एक बार जरूर बना कर पिए दोस्तों ये बहुत अच्छा लगता है अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें धन्य बात